करते हैं एक्सरसाइज 13.5 से क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 के अंदर कह रहा है a solid cube of side 12 centimetre is cut into 8 cubes of equal volume. What will be the side of new cube? Also find the ratio between their surface areas. तो यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि एक सॉलिड क्यूब है जिसका एक साइड का जो लेंथ है वो 12 सेंटीमीटर है और उसको कट किया गया है 8 क्यूब्स, अ, में जिसका वॉल्यूम इक्वल है। और यहाँ पे हमें जो नया क्यूब जो मिला है उसका लेंथ कितना होगा, उसका साइड कितना होगा, ये हमको पता करना है। और also find the ratio between their surface area, और जो उनके surface areas है उसका जो रेशियो है वो क्या होगा, ये हमको पता करना है। तो करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो यहाँ पे जैसे कि आप ये डायग्राम देख रहे हो, इसके अंदर यहाँ पे ये बड़ा सा क्यूब है जिसका एक लेंथ जो है वो 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है और उसे हमें 8 छोटे क्यूब्स में कन्वर्ट करना है जिसका लेंथ पता करना है और इस दोनों का जो surface areas है उसका रेशियो पता करना है। तो यहाँ पे गिवन में दिया हुआ है कि जो साइड ऑफ बिगर क्यूब है वो एल, अ, कैपिटल एल से डिनोट किया गया है, इज इक्वल टू 12 सेंटीमीटर है। लेट हमने यहाँ पर लेट किया है जो साइड ऑफ स्मॉलर क्यूब है वो एल है। तो सिंस, सिंस जो बिगर क्यूब है, bigger cube is cut into 8 smaller cubes, तो बिगर क्यूब को एक, अ, 8 छोटे-छोटे क्यूब्स में कन्वर्ट किया गया। तो इसका ये मतलब हो गया कि जो आठों का जो वॉल्यूम होगा, ये जो, जो छोटे-छोटे जो क्यूब्स है, जो ये 8 है, इन सभी का जो वॉल्यूम होगा वो इस बड़े वाले क्यूब के बराबर होगा। और यही बात हमें यहाँ पर लिखना है कि देयरफॉर जो volume of 8 smaller cubes है, 8 smaller cubes, it is equal to the volume of one bigger cubes, one bigger cube. तो जो 8 है, 8 मल्टीप्लाई जो वॉल्यूम ऑफ स्मॉलर क्यूब होता है तो ये होता है एल क्यूब, और जो volume of one bigger cube है तो क्यूब का वॉल्यूम ही एल क्यूब होता है, तो इसको हमने कैपिटल एल से डिनोट किया है, तो इसीलिए कैपिटल एल और फिर क्यूब। तो यहाँ पर हमें ये एल पता नहीं है, बट एट एल क्यूब हम इसे एज इट इज़ रहने देंगे, और जो 12 है मतलब जो कैपिटल एल है तो ये 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो ये, अ, 12 हो जाएगा और इसके ऊपर क्यूब। तो यहाँ पर हम इस एल क्यूब को रहने देंगे और जो 8 मल्टीप्लाई हो रहा है ये आ जाएगा डिवाइड में। तो इसको अगर हम 3 टाइम्स लिखें तो ये हो जाएगा 12 इंटू 12 इंटू 12 अपॉन में डिवाइड में यहाँ पर ये 8 आ जाएगा।
और अगर अब हम इसको लिखें इस तरीके से कि, अ, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, और इसको भी थ्री, अ, नंबर के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, जैसे कि टू इंटू टू इंटू टू, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, और ये हो जाएगा एल क्यूब। तो यहाँ पर ये जो एल क्यूब है इसको एज इट इज़ रहने देते हैं और यहाँ पर, अ, इसको हम कट कर देते हैं, ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा सिक्स। तो हमारे पास में जो नंबर है six into six into six, मतलब सिक्स का क्यूब। तो यहाँ पे क्यूब से क्यूब को कट कर सकते हैं और जो एल है ये आ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। तो इसका ये मतलब हो गया जो साइड ऑफ स्मॉलर क्यूब है वो स्मॉल एल सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा। तो therefore L is equal to six centimetre. तो ये तो हमारा एक आंसर आ गया कि, अ, वो कह रहा था कि जो छोटा क्यूब है उसका जो लेंथ है वो क्या होगा, तो उसका लेंथ सिक्स सेंटीमीटर है। अब हमें इसका जो surface areas है उसका रेशो निकालना पड़ेगा। तो now ratio of surface area of bigger cube of bigger cube to the smaller cube is equal to surface area of bigger cube upon surface area of smaller cube. तो जो बिगर क्यूब है इसका जो surface areas होता है वो होता है फोर स्क्वायर। अगर हम कर्व्ड सरफेस की बात करें तो फोर एल स्क्वायर हो जाएगा, और अगर हम, अ, जो, अ, इसका जो टोटल surface areas है अगर उसकी बात करेंगे तो वो हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। तो फोर एल स्क्वायर या सिक्स एल स्क्वायर, अगर आप इस दोनों में से कोई भी फॉर्मूला लगाओगे तो इसका आंसर जरूर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्योंकि कुछ कह नहीं रहा, surface areas है, कर्व्ड के बारे में बात नहीं हो रहा, तो यहाँ पर हम टोटल surface areas लगा लेंगे। तो ये हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर और नीचे हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। तो यहाँ पे सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा और जो कैपिटल एल है इसकी वैल्यू है ट्वेल्व, तो ये हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर, और जो स्मॉल एल जो हमने निकाला है ये है सिक्स, तो ये हो जाएगा सिक्स का स्क्वायर। अब अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेल्व और नीचे हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई सिक्स, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो टू टू ज़ा फोर रेशो यहाँ पे क्योंकि ये वन से कट रहा है तो इसीलिए फोर इज टू वन। तो जो हमारा जो रेशो है इस क्वेश्चन का surface area of bigger cube to the surface area of a smaller cube, उसका आंसर आ जाएगा फोर इज टू वन। तो ये हमारा आंसर।